क्या आपको जल्दी थकान हो जाती है और वीक महसूस करते हैं? क्या आपके नेल्स ब्रिटल हैं? क्या आपकी सांस जल्दी फूल जाती है? क्या आपका सर चकराता है और दर्द करता है? क्या आपकी चेस्ट में पेन होता है? क्या आपकी स्किन पेल है या उसके कलर में पीलापन आ गया है? अगर हाँ, तो ये सिम्टम्स Anemia यानी खून की कमी के हो सकते हैं और आपको ये एपिसोड जरूर देखना चाहिए।
हेलो, हाय, नमस्कार। मैं शिल्पा आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ हम सबके चहीते प्रोग्राम में जिसका नाम है जीवा हेल्थ शो। दोस्तों, आज के एपिसोड का विषय है Anemia. Anemia यानी खून की कमी। सवाल ये है कि क्या खून की कमी हो सकती है जानलेवा? ये कितनी सीरियस प्रॉब्लम है और Ayurveda में इसका क्या इलाज है? इस सीरियस सब्जेक्ट पर बात करने के लिए आज हमारे बीच मौजूद हैं एक ऐसे जाने माने डॉक्टर जो भारत ही नहीं पूरी दुनिया में Ayurveda की अहमियत, उसका रेलेवेंस और उसकी साइंटिफिक ट्रीटमेंट का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आपका अभियान है कि ऑथेंटिक Ayurveda, सही और साइंटिफिक Ayurveda पहुंचे घर घर, जिससे नेचुरल हेल्थ आ जाए घर घर में। जी हाँ, वो हस्ती हैं डॉक्टर चौहान। नमस्कार डॉक्टर साहब, welcome to Jiva health show.
नमस्कार जी, धन्यवाद।
दोस्तों, डॉक्टर चौहान हमारे बीच मौजूद हैं और आज हम डिस्कस करेंगे Anemia यानी खून की कमी से जुड़े हुए रोगों के बारे में। अगर आप या परिवार में से किसी को भी इस रोग के कोई भी सिम्टम्स है तो तुरंत डायल करें सेहत का नंबर जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है।
सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four.
तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले जानना चाहूँगी कि Anemia यानी खून की कमी क्या है, इसके क्या लक्षण होते हैं और इसकी वजह से कौन-कौन सी बीमारियां हो सकती है?
देखिए, विषय बहुत अच्छा है क्योंकि जैसा आपने कहा कि जानलेवा हो सकता है, डेफिनेटली बहुत कॉमन समस्या है।
जी जी
लेकिन आपको ये समझना है कि पहले तो Anemia होता क्या है। हमारे शरीर में जो रक्त है, खून है, ब्लड जिसको बोलते हैं, उसकी जब क्वांटिटी कम हो जाती है, और आपको मालूम है कि रक्त हमारे शरीर का एक बहुत महत्वपूर्ण धातु है। सात धातु हमारे शरीर में है, उनमें से ब्लड भी एक है। और इसका काम क्या है कि जो ऑक्सीजन हम लेते हैं अंदर, तो ऑक्सीजन और जो भी हम खाना खाते हैं, जो पोषण न्यूट्रिएंट्स, उनको ट्रांसपोर्ट करता है, जगह-जगह पर जो है उसको पहुंचाने का काम करता है, और वहाँ जो टॉक्सिन्स हैं उन टॉक्सिन्स को वापस लेकर के आता है। तो बहुत बड़ा रोल है, यानी कि ऑक्सीजन पहुंचाना, भोजन पहुंचाना, टॉक्सिन्स को साफ करना। तो अगर रक्त कम होगा तो उससे क्या होगा, अनेक प्रकार के रोग आएंगे, अनेक प्रकार की बीमारी आएंगी। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि आपको मालूम कैसे चलेगा कि आपको anemia हो गया है। बहुत सारे लोग तो टेस्ट ही नहीं कराते हैं। तो यदि कहीं आपको शरीर में थोड़ी बहुत थकान महसूस होने लगी है, कमजोरी फील करते हैं, पहले एनर्जी ज़्यादा थी अब थोड़ी वीकनेस महसूस कर रहे हैं, और थोड़ा चलने फिरने पर ख़ास तौर से एक्सरसाइज करते समय या स्टेयर्स पर जब आप चढ़ते हैं, एक्सरसाइज में तो नॉर्मली सांस फूलता ही है, लेकिन मान लो सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं आप या थोड़ा पैदल चल रहे हैं और उसमें आपका सांस फूलने लगे, कोई थोड़ा वज़न उठा लिया, सब्जी लेने गए, सब्जी लेके आए तो चलने चलने में सांस फूल रहा है, त्वचा आपकी जो है थोड़ी कहीं से येलोइश हो रही है, आपके नाखून, आंखें या त्वचा में पीलापन यदि है और आपकी ग्रोथ यदि ठीक से नहीं हो रही है, छोटे बच्चों में विशेष ध्यान रखना चाहिए, अगर बच्चों की ग्रोथ नहीं हो रही है ठीक से तो कहीं ना कहीं खून की कमी उनमें हो सकती है। इसके अलावा हाथ और पैर अगर ठंडे होते हैं आपके, कई लोग कहते हैं मेरे हाथ बड़े ठंडे रहते हैं, या चक्कर आता है आमतौर पर, डिजीनेस महसूस करते हैं, स्पेशली जब आप कहीं बैठे हैं और एकदम से खड़े होकर के जब चलते हैं तो चक्कर आने लगे, या बिस्तर से उठते हैं, शरीर में या आपकी हड्डियों में या जोड़ों में कहीं दर्द अगर होता है, तो यदि ये लक्षण आपको हैं तो एक बारी ब्लड टेस्ट करा लीजिए, उसमें हीमोग्लोबिन का मालूम चल जाएगा। क्योंकि सही समय पर यदि उपचार आपने नहीं किया तो जैसा शुरू में बोला कि it can be very serious, जानलेवा हो सकता है, हार्ट की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है और anemia के कारण डिप्रेशन भी हो जाता है। आपने शायद ये कभी सोचा नहीं होगा।
ओ।
और प्रेगनेंसी के अंदर जो महिलाएं गर्भवती होती हैं उनमें तो आपको मालूम ही है, उनमें तो बहुत ध्यान रखा जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अगर प्रेगनेंसी के अंदर anemia हो जाए तो काफ़ी सीवियर सिचुएशन कई बार हो जाती है, बच्चे की जो ग्रोथ ठीक से नहीं होती। तो anemia को हल्के में मत लीजिए।
जी डॉक्टर साहब, इतने अच्छे से समझाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
और इसी के साथ आपसे जानना चाहूँगी कि anemia के मुख्य कारण क्या-क्या होते हैं?
देखिए, अक्सर जो लोग anemia जिनको होता है और उसको अगर वो निगलेक्ट करते हैं, उसका प्रॉपर अगर वो उपचार नहीं करते, तो डेफिनेटली मैंने कहा कि सीरियस प्रॉब्लम्स उसमें हो सकती हैं। तो कारण मैं आपके साथ यहाँ शेयर कर रहा हूँ, सबसे सरल और सबसे जो मेन कारण है, सिंपल कारण जिसको हम कहते हैं, पोषण की कमी। कुपोषण एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आज भारत में। लैक ऑफ न्यूट्रिशन छोटे बच्चों में, आप थोड़ा रूरल इंडिया में जब जाते हैं तो पोषण जो गरीब लोग हैं उनमें पूरा भोजन उनको नहीं मिल पाता है, न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाते, तो वहाँ पर बहुत ही प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो उससे आयरन की कमी हो जाती है या खून ना बनना किसी कारण से, आप पोषण भी ठीक ले रहे हैं, सब कुछ ठीक है, लेकिन ब्लड नहीं बन रहा है, वहाँ कहीं ना कहीं जो है आपका लिवर में कोई प्रॉब्लम हो सकती है, स्प्लीन में कोई प्रॉब्लम हो सकती है। Ayurveda की दृष्टि से कहें तो आपकी जो धातु अग्नि है, मेटाबॉलिज्म है, वो कहीं जो है कंप्रोमाइज्ड हो सकता है। या किसी किसी केस के अंदर एक कारण ये भी होता है कि ब्लड सेल्स बनती तो हैं लेकिन वो डिस्ट्रॉय हो जाती है। बहुत सारे ऐसे, जैसे सिकल सेल anemia आपने सुना होगा, या ल्यूकेमिया जिसको कि ब्लड कैंसर कह देते हैं, वहाँ ब्लड सेल बन रही हैं लेकिन वो डिफॉर्म्ड हैं, गलत हैं, ज़्यादा देर तक रहती नहीं है। एक कारण और भी है कि यदि किसी कारण से कोई चोट लग जाए, ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाए, ब्लड लॉस हो जाए, चाहे वो इंटरनल ब्लीडिंग हो चाहे एक्सटर्नल ब्लीडिंग हो, जैसे महिलाओं में जो मासिक धर्म होता है, मेंस्ट्रुअल पीरियड्स, उसमें बहुत ब्लीडिंग अगर हो रही है, कई लोगों को पाइल्स की शिकायत होती है, ब्लीडिंग पाइल्स जो होते हैं उसमें भी कुछ लोगों को बहुत ब्लीडिंग होती है, तो एनी काइंड ऑफ ब्लीडिंग उसके कारण भी आपको anemia हो सकता है।
जी। हम्म।
या प्रेगनेंसी के दौरान भी जो है anemia हो जाता है, क्योंकि उस समय एक जो है दूसरा बच्चा अंदर डेवलप हो रहा है, उसको भी पोषण चाहिए, मदर को भी पोषण चाहिए, तो प्रेगनेंसी के दौरान भी अक्सर anemia देखने को मिलता है। तो ये तमाम कारण जो है मैंने सरल तरीके से आपको समझाए। मैंने आपको ये भी बताया कि ये रोग जो है बहुत कॉमन है, अक्सर हो जाता है, लेकिन इसको जो है हमेशा इसका सही समय पर उपचार करना बहुत आवश्यक है, नहीं तो फिर कॉम्प्लिकेशंस काफ़ी सीरियस इसके हो जाते हैं।
जी डॉक्टर साहब, इससे पहले कि अगला सवाल पूछूं, हमारे एक कॉलर हैं जो वीडियो कॉल के माध्यम से अपनी समस्या हमारे साथ शेयर करना चाह रहे हैं।
जी।
डॉक्टर साहब नमस्कार, मैं कौस्तव दिल्ली से। सर मैं ट्रैवलिंग्स में सेल्स में जॉब करता हूँ। ट्रैवलिंग्स की प्रॉब्लम रहती है और उसके कारण मेरे खान पान की वजह से या वैसे ट्रैवलिंग्स की वजह से मेरे पेट में गैस ज़्यादा रहती है। कोई नुस्खा घर के लिए या कोई उपचार हो आपके पास तो बताएँ।
जी देखिए, आपने जो कारण तो खुद ही बताया कि आप ट्रैवलिंग का काम करते हैं, और जब कोई भी ट्रैवलिंग जॉब में होते हैं, बहुत सारे लोगों को ट्रैवल करना पड़ता है, तो वहाँ सबसे बड़ी समस्या आती है भोजन की। पहली चीज़ तो ये है कि अगर आप रोज़ ट्रैवल कर रहे हैं और घर से जा रहे हैं तो कोशिश करिए कि भोजन घर से ले जाएं, अगर पॉसिबल है। आजकल बहुत सारी सुविधाएं हैं, अच्छे अच्छे हॉट केस मिलते हैं आपको जिसमें खाना गर्म भी रहता है, तो भोजन अपना घर का बना हुआ आप साथ रखें तो वो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। दूसरा, अगर बाहर खाना भी पड़ता है, कभी-कभार पॉसिबल नहीं होता, तो वहाँ थोड़ा ध्यान कर लीजिए।
हम्म।
ज़रूरी नहीं है कि शाही पनीर या फिर कोई तली हुई चीज़ या पराठा ही खाना है आपको, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, लेकिन कुछ वैसी चीज़ें भी मिलती हैं, खिचड़ी भी मिलती है रेस्टोरेंट्स में, सब चीज़ें आजकल मिलती हैं। दाल मिल जाती है, पीले वाली दाल, तूर की दाल हल्की होती है, चपाती मिल जाती है। आजकल तो सब चीज़, सब तरह का भोजन उपलब्ध है।
तो आपको ध्यान रखना है कि क्या करना है। और जहाँ तक इलाज की बात है तो आप दिल्ली में रहते हैं, एक बार किसी भी जीवा क्लिनिक में आप जो जा कर के मिल लीजिए, क्योंकि कुछ दिन दो तीन महीना आपके जो डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करना पड़ेगा। कई बारी उसमें जो है हमें अग्नि को मजबूत करना पड़ता है, कई बारी अगर कोई चीज़ वहाँ ऑलरेडी डिफॉर्म हो गई है, कोई विकृति आ गई है, तो उसको ठीक करना पड़ता है। लेकिन ठीक हो जाएंगे, कोई घबराने की बात नहीं। जो इम्पोर्टेंट बातें मैंने बताई हैं वो केवल आपके लिए नहीं है, वो सभी के लिए हैं। जितने भी लोग ये शो देख रहे हैं, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो ट्रैवलिंग जॉब में होते हैं या इस तरह का आपका एक शेड्यूल होता है कि खाने का टाइम कई बारी जो ऊपर नीचे हो जाता है। इसको प्लीज़ ठीक कर लीजिए, बहुत इम्पॉर्टेंट, ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है हमारी हेल्थ को अगर ठीक रखने के लिए हम कोई कोशिश कर रहे हैं, उसमें बहुत बड़ा रोल इसका होता है।
जी डॉक्टर साहब, thank you for that wonderful explanation. तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हमें अपने खान पान का ख्याल रखना चाहिए। देखिए, इन्होंने वीडियो कॉल करके अपना सवाल पूछ लिया। अगर आप भी वीडियो कॉल के माध्यम से अपना सवाल पूछना चाहते हैं, बेशक डायल कीजिए हमारा सेहत का नंबर, या फिर आप नज़दीकी जीवा क्लिनिक्स में भी जा सकते हैं। सेहत के नंबर पे कॉल करके आप जीवा के एक्सपर्ट से बात भी कर सकते हैं और पा सकते हैं anemia या किसी भी दूसरी प्रॉब्लम का इलाज। प्लीज़ नोट डाउन सेहत का नंबर जो आपकी स्क्रीन पर है।
सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four.
तो डॉक्टर साहब, आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर ऐसी कोई केस स्टडी है जो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं।
जी जी बिल्कुल, केस स्टडी बिल्कुल शेयर करेंगे, क्योंकि हमारे जो इस शो में हम हर बार कोई ना कोई एक अपनी ऐसी केस स्टडी शेयर करते हैं जो कि एक रियल केस है जो हमारे यहाँ आए। तो आज बात हम जो anemia की कर रहे हैं वैसे तो, और सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो समझने वाली बात यह है कि anemia का रूट कॉज पहले आपको पता लगाना चाहिए, कारण क्या है। और खाने की अगर बात करूं, थोड़ा सा मैं anemia से ही अभी बात कर रहा हूं, फिर उसके बाद केस स्टडी आपको बताऊंगा। उसमें जो है आयरन रिच फूड्स का सेवन आपको करना चाहिए। जो लोग जिनको खून की कमी है, हरी पत्तेदार सब्जियां, पालक, मेथी, बथुआ, गाजर, चुकंदर, टमाटर, करेला सब मिलता है इजीली। एप्पल खा सकते हैं, सेब जो होता है, तरबूज, अंगूर, पपीता, किशमिश, खजूर, अंजीर, ये भी सेवन करें। और बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जो पित्त बढ़ाने वाले भोजन हैं उनको आप अवॉइड करें। Anemia वाले पेशेंट ध्यान से सुन लीजिए, चाय, कॉफ़ी, तीखा, मिर्ची, मसालेदार भोजन ना खाएं। और जंक फूड, प्रोसेस्ड फूड या जो बेकरी आइटम्स होते हैं, बिस्किट वगैरह, ब्रेड या बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, उनको बिल्कुल अभी आप सेवन ना करें अगर आप anemia से पीड़ित हैं। और जो भोजन जो हैं बहुत टेस्टी होते हैं, वो ज़्यादातर बहुत हेल्दी नहीं होते हैं, ये ध्यान करिए आप। लेकिन हेल्दी जो भोजन होते हैं उनको टेस्टी बनाया जा सकता है, उसके लिए आप जीवा में संपर्क करें, हमारे जो लोग हैं आपको इस पर भी गाइडेंस देंगे। अब केस स्टडी पर आते हैं।
ये जो केस स्टडी आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ ये anemia की ही है। 50 वर्ष की एक महिला जो कि लगभग 20 साल से इसको anemia था, 20 साल, बहुत पुराना रोग है।
जी।
सब कुछ इसने जो है ट्राई कर लिया, सब तरह के इलाज करके थक चुकी। दो तीन बार तो ऐसा स्थिति आई इसकी कि ब्लड इसको बहुत, हीमोग्लोबिन बहुत कम हुआ तो ब्लड चढ़ाना पड़ा।
हम्म हम्म। ओह।
जीवा के डॉक्टर से इसने बातचीत की, कहीं से पता चला कि जीवा में जाइए, तो जीवा के डॉक्टर ने रूट कॉज उसका डायग्नोस किया, फिर पर्सनलाइज मेडिसिन दी, साथ में उसको proper diet, lifestyle related suggestions, सब चीज़ उसको बताई। सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात यहाँ पर जो मैं बताना चाहता हूँ कि उसको परहेज़ भी बताया, क्योंकि पेशेंट जो है ये बहुत ज़्यादा पित्तवर्धक भोजन खा रही थी, तीखा, खट्टा, मसालेदार भोजन बहुत खाती थी। तो ये कारण था कि 20 साल तक रोग चल गया उसका। जब उसका इलाज शुरू किया तो हीमोग्लोबिन उसका करीब 7.8 इतना था। तीसरे महीने में 10.8 हो गया। तीसरे महीने में देखिए 20 साल पुराना रोग है। छठे महीने में 11.3 ऑलमोस्ट नॉर्मल रेंज में आ गया है। 10 से ऊपर जाए तो कोई चिंता की बात नहीं। 20 साल पुराना रोग 6 महीने में ठीक। और लोग कहते हैं कि Ayurveda स्लो है। अब बताइए, आप बताइए जी, 20 साल पुराना रोग 20 साल से इलाज करा रहे हैं, ठीक नहीं हुआ, हमारे यहाँ 6 महीने में ठीक हो गया।
वाह।
तो इसलिए देखिए मैंने शुरू में कहा कि केस स्टडी जो हम आपको लेकर आते हैं अपने शो में, उसका पर्पज़ यही है कि आप ये समझें कि Ayurveda जो है वो फास्ट भी काम करता है और बिल्कुल रोग को ठीक करता है। और ये रियल केस स्टडीज हैं सारी, हमारे पास तो हज़ारों की संख्या में हैं। तो आप जो है थोड़ा Ayurveda में अपना विश्वास बढ़ाइए, Ayurveda से जुड़िए। बाकी हम लोग हैं, हमारा स्टाफ, हमारे हेल्थ कोचेज़, हमारे डॉक्टर्स, हमारी क्लिनिक्स, हमारा शो, हमारे यूट्यूब चैनल, हमारा फेसबुक, सोशल मीडिया, सब जगह हम आपके साथ हैं। कहीं भी आप खोल लेंगे कहीं ना कहीं दिखाई दे जाएंगे आपको, लेकिन थोड़ा सा आपको एफर्ट करनी है। फिर देखिए Ayurveda आपके जीवन में एक ऐसी बहार लाएगा कि आप हमेशा सुखी रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे और प्रसन्न रहेंगे।
जी डॉक्टर साहब, तो दोस्तों बीमारियों को जड़ से ख़त्म करने के लिए ज़रूरत होती है Ayurveda की, जैसा कि आप समझ ही गए होंगे डॉक्टर चौहान की बातों से। लेकिन कैसा Ayurveda? ऑथेंटिक Ayurveda, पर्सनलाइज्ड Ayurveda, जो व्यक्ति और उसके मर्ज का इलाज कर सकता है, चाहे फिर समस्या anemia हो या कोई और, क्योंकि पर्सनलाइज्ड Ayurveda ही है सही Ayurveda। Get your personalised treatment. संपर्क करें सेहत के नंबर पर, वीडियो कॉल के जरिए या वॉइस कॉल के थ्रू। नंबर है आपकी स्क्रीन पर।
सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four.
अ, इससे पहले कि अगला सवाल पूछूं, एक कॉलर हैं जो वीडियो कॉल के माध्यम से अपनी समस्या हमारे साथ बांटना चाह रहे हैं।
जी।
Let's see.
Doctor साहब, मैं पाँच साल से आपका प्रोग्राम देख रही हूँ और आपकी दवाइयाँ भी खरीदती रहती हूँ, लेकिन अभी कुछ समय से मुझे सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की बहुत प्रॉब्लम हो गई है, जिसकी वजह से मेरे कंधों में और गर्दन में बहुत हमेशा दर्द बना रहता है और मेरा काम भी कंप्यूटर पे करने का है, तो रात के समय इतनी कंधे में दर्द होता है कि मुझे नींद भी नहीं आ रही है और बहुत तकलीफ होती है मुझे। डॉक्टर साहब, आपके पास कोई उपचार हो तो बताइए।
जी बिल्कुल, उपचार भी बताएंगे आपको। सबसे पहले तो धन्यवाद, आप पाँच साल से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हमारे जो प्रोडक्ट्स भी मंगाते रहते हैं। ये बहुत अच्छी बात है। मैंने देखा है कि लाखों लोग हैं ऐसे जो एक बार जीवा से जुड़ गया वो फिर एक परिवार का हमारा सदस्य बन गया पूरा। जहाँ तक आपने अपनी प्रॉब्लम पूछी है अभी सर्वाइकल की, तो आपके प्रश्न में ही उत्तर भी है। आपने कहा कि कंप्यूटर पर आप काम करते हैं और कंप्यूटर पर जो लोग काम करते हैं उनसे मैं कई बार पहले भी बता चुका हूँ, सबसे पहला आपका नियम, आपकी स्पाइन बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। कहीं भी आपके स्पाइन में, गर्दन में ऐसे टेढ़ापन आएगा, अगर अगर आगे गर्दन झुकी तो आप समझ लीजिए कि आपके स्पाइन के ऊपर वज़न बढ़ गया। पाँच किलो वज़न तो ऐसे ही होता है हमारे सिर के अंदर जब सीधे रहते हैं। जैसे ही आप आगे झुकाएंगे तो वज़न यानी कि टेंशन या स्ट्रेस हमारी स्पाइन पर और ज़्यादा बढ़ जाता है। आगे जितना आगे ज़्यादा झुकेंगे उतना वज़न और बढ़ता चला जाएगा उसके ऊपर। तो इसलिए आपको ध्यान ये रखना है कि स्पाइन सीधी रहनी चाहिए। दूसरा रूल, अगर आप काम कर रहे हैं, हर घंटे में एक घंटे के बाद आपको उठना ही है। टाइमर लगा दीजिए, अपने फ़ोन में लगा दीजिए, चाहे अपने कंप्यूटर में लगा दीजिए। उठ करके थोड़ा सा टहलिए दो तीन मिनट, थोड़ा गर्दन को अपना घुमा लीजिए, कंधों को थोड़ा सा स्ट्रेच करना, ये सरल चीज़ है बिल्कुल, ताकि जो भी आपके गर्दन के अंदर अकड़ाहट आई काम करने की वजह से, वो साथ के साथ वो उसको आप रिलैक्स कर लीजिए। शाम को जब घर पहुंचते हैं आप, उस समय भी कोशिश करिए, जब आपको दर्द होता है ज़्यादा, तो हमारा जीवा का एक पेन काम ऑयल है, पेन काम बाम है, पेन काम पोटली भी है। ये चीज़ें इजीली अवेलेबल हैं, आप तो जुड़े हुए हैं जीवा से, इनको घर पे रखिए। लेकिन अभी रोग तो शुरू हो गया, अभी अभी तो डिक्लेयर कर दिया, नामकरण भी हो गया उसका, सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस, तो उसके लिए तो इलाज करना पड़ेगा। और इलाज इसमें बहुत सरल है, हम लोग इंटरनल मेडिसिन भी देते हैं। मैं तो बल्कि कहूँगा तीन चार दिन आप जो पंचकर्म करा लीजिए किसी भी क्लिनिक पर हमारे जहाँ पंचकर्म अवेलेबल है, उसी में आपको रिलीफ पूरा मिल जाएगा इसमें।
जी डॉक्टर साहब, thank you for that wonderful advice. इसी के साथ आगे बढ़ते हुए जानना चाहूँगी कि anemia को प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है और रेगुलर लाइफ में anemia ना हो उसके लिए क्या-क्या कर सकते हैं।
जी देखिए, सबसे सरल चीज़ है कि आप जो है अपनी डाइट में कुछ ऐसी चीज़ें लें जो आयरन रिच हैं।
चुकंदर और गाजर दोनों बहुत अच्छी होती हैं, इनका आप सूप बना लीजिए, या जो गाजर होती है उसको थोड़ा कद्दूकस करके, थोड़ा उसको छोटा-छोटा घिस करके और दूध में डाल करके पका लीजिए। बहुत अच्छा नुस्खा है, मैं पहले कई बार बताता हूँ इसको। अनार का जूस बहुत अच्छा रहता है अगर अनार अवेलेबल है। Ayurveda की बात करें तो Ayurveda में आंवला बहुत बढ़िया काम करता है, आंवला ज़रूर आप सेवन करें। आंवला टैबलेट जीवा में मिलती है, आंवले का जूस भी मिलता है, एलोवेरा जूस भी अच्छा है और च्यवनप्राश बहुत बढ़िया है। महिलाओं के लिए शतावरी टैबलेट है, नारी सखी कैप्सूल है। क्योंकि Ayurveda में ये जो रोग है ये बहुत डीपली, बहुत अच्छी तरह से डिस्क्राइब किया गया है। पांडु रोग के नाम से इसका वर्णन आता है और मुख्य रूप से पित्त के कारण ये होता है। तो Ayurveda में जो है इस तरह से हम इसकी चिकित्सा करते हैं और आपका रोग Ayurvedic तरीके से हम ठीक करने का पूरा प्रयास करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपका रोग ही नहीं, पूरा शरीर, मन, इंद्रियां, हर लेवल पर आप जो है स्वस्थ हो जाएं।
जी डॉक्टर साहब, anemia पर इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
Episode का वक्त समाप्त हो चला है, तो जीवा हेल्थ शो में चार चांद लगाने के लिए शुक्रिया।
Thank you ji.
Viewers, अगर आप anemia से पीड़ित हैं या किसी और हेल्थ इशू से परेशान हैं तो आप Jiva Ayurveda के डॉक्टर्स की हेल्प ले सकते हैं। आप Jiva Ayurveda के नज़दीकी हेल्थ क्लिनिक्स में जा सकते हैं या फिर जीवा सेहत के नंबर पे कांटेक्ट करके वीडियो कॉल या रेगुलर वॉइस कॉल द्वारा पर्सनलाइज्ड इलाज लेकर अपनी समस्या को जड़ से दूर करने का मौका भी पा सकते हैं, क्योंकि पर्सनलाइज्ड Ayurveda ही है सही Ayurveda. तो नोट कर लीजिए सेहत का नंबर और कॉन्टैक्ट डिटेल्स।
किसी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्या के बारे में या जीवा प्रोडक्ट के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप Jiva Ayurveda में संपर्क कर सकते हैं। Jiva Ayurveda की टीम आपकी मदद करने के लिए तत्पर है। आपकी सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four. आपकी सेहत की ईमेल आईडी है info at jiva dot com. आप जीवा हेल्थ शो के किसी भी एपिसोड को देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पर Jiva Ayurveda चैनल को सब्सक्राइब करें।
फ्रेंड्स, फिलहाल शिल्पा को दीजिए इजाजत। See you in the next episode of the Jiva Health Show. In the meantime, अपनी सेहत का ख्याल रखें, अच्छे से खाएं, पिएं, enjoy life, stay happy, take care, goodbye, नमस्कार।
Jivagram has been built using traditional Indian architectural practices to house you, the life force. Beyond just massages and panchakarma, Jivagram goes one step further to understand you.
Here, every therapy is meticulously designed to undo the root cause of your ailment, restoring health and happiness. A holistic experience supported by yoga, meditation, Rag Chikitsa, Ayurvedic cooking classes will leave you rejuvenated and complete. A healing experience awaits you at Jivagram.